Nawazuddin Siddiqui ने हाल ही में अपने एक इंटरव्यू में जानकारी दी है कि उनकी जो चौदह साल की बेटी है शोरा, वो फ़िल्मों में हीरोइन बनना चाहती है और आजकल उसकी पूरी ट्रेनिंग चल रही है। उन्होंने ये भी कहा कि जो मेरी बेटी है शोरा, उसने फैकल्टी ऑफ आर्ट्स के सामने हाथ जोड़कर कहा है कि मुझे एक्टिंग सिखाइए, मुझे एक्टिंग सीखनी है। और इस समय वो जहाँ ट्रेनिंग ले रही है, उस ट्रेनिंग के पूरा होने के बाद वहाँ पर एक प्ले होगा और उस प्ले का सारा काम उस कोर्स में करने वाले बच्चों को करना है। फिर चाहे कारपेंटर का काम हो, जो प्रॉप्स यूज़ होंगे वो भी वही बनाएँगे, चाहे लाइटिंग हो, कॉस्ट्यूम्स हो, यानी थिएटर डिपार्टमेंट का हर काम वो बच्चे करेंगे जो कि वहाँ पर एक्टिंग सीख रहे हैं। और नवाज़ से जब पूछा गया कि भाई क्या आप अपनी बच्ची को ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो उन्होंने कहा भाई घर की मुर्गी दाल बराबर होती है, वो तो कहती है मैं वर्ल्ड सिनेमा देख रही हूँ, उससे सीख रही हूँ, और अभी तो उसकी उम्र चौदह साल है, वो कहती है मैं बहुत कमाल की अभिनेत्री बनूंगी। साथ ही एक सवाल यहाँ पर यह भी आता है कि Nawazuddin Siddiqui आए हैं बिल्कुल आउटसाइडर बनकर, यानी बॉलीवुड में उनका कोई रिश्तेदार नहीं था, कोई घरवाला नहीं था, लेकिन अब जब शोरा आएंगी तो कहा जाएगा कि भाई ये तो नवाज़ की बेटी हैं, तो एक नेपो किड का टैग तो लगेगा। क्या तैयारी है नेपो किड के टैग के साथ बेटी को फिल्म लाइन में उतारने की? तो नवाज़ की बातों से ऐसा लगता है कि जिस तरह से उनकी बेटी ये सब सीख रही हैं अभी से, तो वो ये चाहती हैं कि पहले वो खुद को साबित करें कि वो एक कमाल की अभिनेत्री हैं और फिर उन्हें फ़िल्मों में काम मिले, और इसके लिए बाकायदा उनकी ट्रेनिंग चल रही है। और नवाज़ ने इस सवाल का जवाब इसी तरह से दिया। उन्होंने कहा कि भाई हर माँ बाप चाहता है कि उनके बच्चे का इंटरेस्ट जिसमें हो वो उसमें करियर बनाए, और मेरी बेटी का इसमें इंटरेस्ट है तो मैं कैसे रोक सकता हूँ। और रही बात उसे टिप्स देने की, तो उन्होंने कहा कि भाई वो मुझे ज़्यादा नहीं समझती है, वो तो मुझे कहती है कि मैं तो वर्ल्ड सिनेमा देख रही हूँ और वहाँ से मैं सीख कर आगे बढ़ूँगी। तो कुल मिलाकर मामला ये है कि आने वाले दिनों में कुछ ऐसे नेपो किड्स भी आएंगे जिनके फादर या मदर आउटसाइडर थे। अब जैसे कल को स्वरा भास्कर का की जो बेटी है वो अगर आना चाहे फिल्मों में तो आप उसे क्या कहेंगे? ये कहेंगे कि वो नेपो किड है, लेकिन वो तो कहेंगे मेरी माँ आउटसाइडर थी। तो कुल मिलाकर अब एक नई पौध तैयार हो रही है, एक नई जनरेशन तैयार हो रही है आने वाले कुछ सालों में, बहुत जल्द नहीं होगा लेकिन शायद अगले आने वाले आठ दस सालों में ये सब चीज़ें होंगी, जब एक ऐसी जनरेशन आएगी जिनके माता पिता आउटसाइडर थे और वो फिर उन पर टैग लगा होगा नेपो किड का, तो वहाँ से एक नई शुरुआत होगी। फ़िलहाल के जो नेपो किड हैं वो तो काफ़ी नाम ख़राब कर रहे हैं, दर्शकों के बीच स्थिति काफ़ी ख़राब है। अच्छा, दिक्कत यह है कि क्योंकि पिताजी फिल्म स्टार हैं या माँ फिल्म स्टार है तो आप कोई और काम भी नहीं कर सकते, फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ ही करना है, और फिर खुद को चमकाने का शौक़ तो हर किसी को होता है। बहरहाल देखते हैं कि नवाज़ की जब बेटियाँ आती हैं फिल्मों में तो ख़ुद को वो कितना साबित कर पाती हैं एक एक्टर के तौर पर। जाहिर है नवाज़ की बेटी हैं तो एक तुलना तो होगी, एक कंपैरिजन तो होगा, और हो सकता है कि आने वाले कुछ ही सालों में यह मौका आ जाए। अभी चौदह साल की हैं शोरा, तो हो सकता है पाँच सात सालों में वो हम उन्हें एक हीरोइन के तौर पर देखें फ़िल्मों में, और तब देखना होगा कि किस तरह से वो अपनी जो उनकी एक्टिंग टैलेंट है उसका प्रदर्शन करती हैं। आप लोग इसके बारे में क्या राय रखते हैं मेरे इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।